Hello everyone. Now we will continue chapter 3 of Hindi grammar. So students, come on page number 16. Look at your book carefully. So students, आज हेडिंग है आपकी शब्द के प्रकार पार्ट्स ऑफ़ वर्ड्स आपको यहाँ वर्ड्स जैसे कि हमने लास्ट वीडियो में पढ़ा कि वर्ड्स क्या होता है वर्ड के बारे में पूरा डिटेल में पढ़ा तो आज आप पढ़ेंगे वर्ड कितने टाइप के होते हैं, यानी टाइप्स ऑफ़ वर्ड्स शब्द वर्ड जो होते हैं तीन प्रकार के होते हैं थ्री टाइप्स के होते हैं। देखिए फ़र्स्ट सार्थक शब्द, जैसा कि आपको डायग्राम में दिया हुआ है। फिर सेकंड है निरार्थक शब्द और लास्ट है ध्वनि वाले शब्द। सो स्टूडेंट शब्द के थ्री टाइप होते हैं। फ़र्स्ट आपका है सार्थक शब्द। जिन शब्दों का कुछ अर्थ होता है, यानी कुछ मीनिंग होता है, वह सार्थक शब्द कहलाते हैं। जैसे शेर, पतंग, कमल, दूध, तरबूज, चिड़िया आदि। तो इन सब का मीनिंग होता है, ये सार्थक शब्द कहलाते हैं। देखिए आपको पिक में दिया हुआ है। इन शब्दों को पढ़ते ही इनके अर्थ तुरंत हमारी समझ में आ जाते हैं और हमारे दिमाग में इनके चित्र उभर आते हैं। जैसे ही स्टूडेंट इन वर्ड को हम यूज़ करते हैं तो इमीडिएटली ही हमारे माइंड में इसकी इमेज आ जाती है। जैसे हम शेर बोले लॉइन तो इसका एकदम हमारे माइंड में क्या होगा, इमेज आ जाएगी। यानी इसका एक मीनिंग है, इसे हम सार्थक शब्द कहते हैं। सेकंड है आपका निरर्थक शब्द। जिन शब्दों का कुछ अर्थ नहीं होता है, यानी वो मीनिंगलेस होते हैं, वह निरर्थक शब्द कहलाते हैं। जैसे चाय, शाय। चाय भी कह दिया यहाँ पर और शाय भी कह दिया साथ में। ऐसी पानी वानी, रोटी वोटी में क्रमशः शाय, वानी, वोटी जो है निरर्थक शब्द है, यानी इनका कोई मीनिंग नहीं है। चाय का मीनिंग है बट शाय का मीनिंग कोई नहीं है, चाय शाय। इसी टाइप से पानी वानी, रोटी वोटी, तो ये मीनिंगलेस वर्ड होते हैं। अब लास्ट है आपका ध्वनि वाले शब्द। जिन शब्दों से किसी ध्वनि आवाज़ का पता चलता है, उन्हें ध्वनि वाले शब्द कहते हैं। जैसे देखिए यहाँ दिया हुआ है छन छन। छन छन से आपको क्या पता चल रहा है कि किसी ध्वनि यानी किसी साउंड की वो हो रही है, आपको आवाज़ आ रही है। तो यहाँ पे ठक ठक आदि ये आपके ध्वनि वाले शब्द हुए। So students, I hope you all have understood that how many types of words. So we will stop here and we will continue this chapter in next video. Thank you so much.